Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है metolazone, जो कि एक डाययूरेटिक एजेंट है और हमारे pharmaceutical chemistry diploma in pharmacy first year new syllabus में हमें देखने को मिलती है। इस वीडियो में हम लोग metolazone की chemistry, structure, properties, uses, formulations इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे metolazone की chemistry, structure और nomenclature का। तो metolazone को जब हम स्ट्रक्चरली देखते हैं तो ये एक क्यूनाजोलिन डेरिवेटिव है और हम और अगर ध्यान से देखें तो हमें पता चलता है कि ये एक one two three four tetrahydroquinazoline derivative होता है। आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं कि क्यूनाजोलिन या टेट्राहाइड्रोक्यूनाजोलिन क्या होती है। तो ये एक नेप्थलीन जैसा रिंग सिस्टम होता है, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिख रखा है एक हेट्रोबाइसाइक्लिक रिंग सिस्टम। जब दो बेंजीन रिंग्स आपस में जुड़ती हैं तो उसे हम लोग नेप्थलीन बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो आपकी एक जो है बेंजीन रिंग तो वो बनी हुई है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो सेकंड वाली बेंजीन रिंग है उसमें पोजीशन नंबर वन और पोजीशन नंबर थ्री पर नाइट्रोजन आ गया है कार्बन को रिप्लेस करके, ठीक है। तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे अब, अगर यहाँ पर सभी जगहों पर डबल बॉन्ड होता तो इसी को हम लोग क्यूनाजोलिन रिंग के नाम से जानते हैं, जो क्यूनाजोलिन आप बोल रहे हो। लेकिन पोजीशन नंबर वन, टू, थ्री और फोर पे यहाँ पर, यहाँ पर डबल बॉन्ड्स थे, तो इन सभी जगहों पर डबल बॉन्ड हटा हटा कर एक एक हाइड्रोजन और लगा दिया गया। यहाँ पहले से एक हाइड्रोजन था, एक हाइड्रोजन और आ गया, यहाँ पे एक हाइड्रोजन आ गया, और इन सभी जगहों पर जब hydrogen, extra hydrogen position number one, two, three और फोर पर जोड़ी जाती है तो इसी को फिर हम लोग one two three four tetra, tetra मतलब चार, हाइड्रो क्यूनाजोलिन बोलते हैं। क्यूनाजोलिन जो है इस रिंग सिस्टम को हम बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ये नेप्थलीन जैसा रिंग सिस्टम है जिसमें पहले और फोर्थ पोजीशन पर क्या किया, कार्बन को हटा करके नाइट्रोजन लगाया और पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे इन सभी जगहों पर एक एक हाइड्रोजन ऐड किया, उसी को one two three four tetrahydroquinazoline हम बोलते हैं। तो ये जो हमारी ड्रग है मेट्राजोलिन, मेटोजोलिन, ये भी एक one two three four tetrahydroquinazoline derivative है और इसमें जो हाइड्रोजन्स हैं, ये हाइड्रोजन्स जो इन पोजीशंस पर लगे हैं, इन्हीं हाइड्रोजन्स को हम रिप्लेस करके ड्रग का structure जो है वो देख पाएंगे। तो हमने जैसा पहले बताया कि आपको metolazone जो है वो वन टू थ्री फोर एक दो तीन चार टेट्राहाइड्रोक्यूनाजोलिन डेरिवेटिव है और इसमें कुछ सब्सटीट्यूशंस किए जाते हैं। जैसे कि अब इसकी नंबरिंग अगर हम लोग करेंगे तो नंबरिंग हम लोग यहीं से स्टार्ट करेंगे। वन, ये हो जाएगा हमारा पोजीशन नंबर वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, सेवन और एट, ठीक है। ये नाइन और टेन है जो कि फ्यूजिंग है। तो इसमें जो पोजीशन नंबर छः है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, उसको रिप्लेस करके सल्फोमाइल ग्रुप लगाया जाएगा। पोजीशन नंबर दो जो है आपकी, इसके एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके यहाँ पर मिथाइल ग्रुप यानी कि सी एच थ्री ग्रुप लगाया जाएगा। सल्फोमाइल ग्रुप जैसे कि इसके पहले वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि जब सल्फर जो है वो दो ऑक्सीजन और एक एन एच टू ग्रुप के साथ जुड़ता है तो इसे को हम लोग सल्फोमाइल ग्रुप के नाम से जानते हैं। तो ये सल्फोमाइल ग्रुप कहाँ लगेगा, पोजीशन नंबर छः पे। मिथाइल ग्रुप लगेगा पोजीशन नंबर दो पे। और जो हमारा पोजीशन नंबर थ्री है, दिस पोजीशन नंबर थ्री पे जो ये नाइट्रोजन है, इसके हाइड्रोजन को रिप्लेस करके यहाँ पर हम टोलाइल ग्रुप लगाएंगे। टोलाइल ग्रुप का मतलब होता है कि बेंजीन रिंग और उस पर एक मिथाइल ग्रुप लगाओ। ये मिथाइल ग्रुप दूसरे पोजीशन पर या ऑर्थो पोजीशन पर लगा होगा और इस नाइट्रोजन के साथ जुड़ेगा। तो इसे हम लोग टू लोलाइल टोलाइल या फिर टू लोलाइल या फिर ऑर्थोटोलाइल ग्रुप के नाम से जानेंगे। अभी हम आपको structure में दिखा भी रहे हैं। ये है हमारा पोजीशन नंबर थ्री और इस पर आप देख रहे हैं एक बेंजीन रिंग लगी है और इस बेंजीन रिंग के दूसरे पोजीशन पर मिथाइल ग्रुप लगा है। इसे हम लोग टोलाइल ग्रुप के नाम से जानते हैं, जो कि टोलुइन से बन रहा है और इसके पोजीशन नंबर वन से जो है ये नाइट्रोजन के साथ जुड़ रहा है। पोजीशन नंबर सेवन के एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके यहाँ पर क्लोरो ग्रुप लगा रहेगा और एक ऑक्सो यानी कि डबल बॉन्ड ओ जो कि कीटोन ग्रुप है वो हमको पोजीशन नंबर फोर पे दिखने को मिलेगा, यानी इस दोनों हाइड्रोजन को हटा करके यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ लगा देंगे। तो आइए इसी इन्हीं सभी बातों को अगर structure में देख लें तो हमारी जो structure है ड्रग का वो हमें दिख जाएगा। हम देख रहे हैं दो फ्यूज रिंग सिस्टम है, जहां पर हेट्रोसाइक्लिक रिंग सिस्टम इसको इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर कार्बन को रिप्लेस करके पोजीशन नंबर वन और पोजीशन नंबर थ्री पर आपको नाइट्रोजन देखने को मिल रहा है। इस रिंग सिस्टम की नंबरिंग हम one two three four five six seven और एट करेंगे। पोजीशन नंबर इन सभी जगहों पे क्योंकि हमने पहले हाइड्रोजन जोड़े थे इसीलिए इसे वन टू थ्री फोर टेट्रा मतलब चार, हाइड्रो मतलब हाइड्रोजन जोड़ना, क्यूनोजोलिन रिंग इसे बोल रहे हैं। अब इसके दूसरे नंबर के हाइड्रोजन को रिप्लेस करके मिथाइल ग्रुप लगाया है। तीसरे नंबर के हाइड्रोजन को रिप्लेस करके यहाँ पर थर्ड पोजीशन पर ऑर्थोटोलाइल, क्योंकि ये ऑर्थो पोजीशन पर सी एस सी लगा हुआ है इसीलिए ऑर्थोटोलाइल बोल सकते हैं, या फिर दूसरे नंबर पर लगाया तो इसे टू टोलाइल भी हम बोल सकते हैं, दोनों ही बातें सही है। नेक्स्ट पोजीशन नंबर फोर पर दोनों हाइड्रोजन हटा करके ऑक्सीजन लगाया है डबल बॉन्ड के साथ, तो इसे फोर ऑक्सो बोल रहे हैं। सिक्स पोजीशन पर हमारे हाइड्रोजन को हटा करके सल्फोमाइल ग्रुप लगाया गया है, S O two N H two group जो है उसे हम लोग सल्फोमाइल ग्रुप बोलते हैं। और पोजीशन नंबर सात पे हाइड्रोजन को हटाकर क्लोरो लगाया है। और जब ये पूरा structure आप देख पा रहे हैं, यही जो है हमारा metolazone का structure है। अब इसी structure से इसका आईयूपीएसी नाम हम लिख सकते हैं। आईयूपीएसी नाम की अगर बात करें तो सिंपल इसी structure को देखते हुए नाम लिखेंगे, that is seven chloro, सातवें नंबर पर सी एल लगा हुआ है तो सेवन क्लोरो, दूसरे नंबर पर मिथाइल है टू मिथाइल, फोर्थ पोजीशन पर ऑक्सो है तो फोर ऑक्सो, थर्ड नंबर पे ऑर्थोटोलाइल ग्रुप लगा हुआ है तो three orthotolyl, one two three four tetrahydroquinazoline ring है ये, और सिक्स पोजीशन पर इसके सल्फोनामाइड है तो ये इसका नाम हो जाएगा seven chloro two methyl four oxo three orthotolyl one two three four tetrahydroquinazoline six sulfonamide, जो कि metolazone का आईयूपीएसी नाम है। अब बात करते हैं इसके फिजिकल properties की। तो अगर फिजिकल स्टेट की बात करें तो ये सॉलिड रूप में हमें क्रिस्टलाइन पाउडर्स के रूप में देखने को मिलता है। कलर्स की बात करें तो ये ड्रग हमें वाइट कलर की देखने को मिलती है। किसी प्रकार का कोई टेस्ट जैसे बिटर टेस्ट या स्वीट टेस्ट इसमें कुछ नहीं होता, टेस्टलेस होता है, ये ऑर्डरलेस होता है, किसी तरीके की सुगंध या दुर्गंध भी हमें देखने को नहीं मिलती। मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी हाई है, अलग अलग लिटरेचर में इसका मेल्टिंग पॉइंट दो सौ तिरपन से दो सौ उनसठ के बीच में, बट ज़्यादा जगहों पर ये दो सौ छप्पन से दो सौ उनसठ।
डिग्री सेल्सियस के बीच में देखने को मिलता है। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो ये वाटर में और अल्कोहल में जनरली इनसॉल्युबल होता है या बहुत ही कम सॉल्युबल होता है। सॉल्युबिलिटी इसकी डीएमएसओ और डाईमिथाइल फॉर्मामाइड में ज़्यादातर देखने को मिलती है, जबकि वाटर और अल्कोहल में बहुत ही कम या फिर लगभग इनसॉल्युबल कंडीशन में हमें देखने को मिलता है। स्टेबिलिटी स्टोरेज की बात करें तो इसे हम लोग well close air tight containers के अंतर्गत जो है स्टोर करके रखते हैं और रूम टेम्परेचर पर इसे रखा जा सकता है। इसे लाइट, हीट और मॉइस्चर से बचाना चाहिए, क्योंकि लाइट, हीट और मॉइस्चर के प्रेजेंस में इसका डिग्रेडेशन शुरू हो जाता है तो ये स्टेबल नहीं रह पाता है। uses की बात करें तो metolazone जो है वो एक थायाजाइड लाइक डाययूरेटिक होती है। थायाजाइड का हम लोगों ने काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स अभी इसके पहले के वीडियोज़ में देखे थे और मैंने आपको बताया था कि जो थायाजाइड diuretics होते हैं वो हमारे जो किडनीज़ हैं वहाँ पर जो डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स हैं वहाँ पर जो सोडियम और क्लोराइड को ट्रांसपोर्टर होता है उसका इनिबिशन कॉज करते हैं और इस इनिबिशन की वजह से डाययूरेटिक एक्शन को वो शो करते हैं, यानी कि यूरिन के जो प्रोडक्शन है उसको बढ़ाने का काम करते हैं। जनरली जो क्रॉनिक रीनल फेल्योर्स होती हैं जिस केस में यूरिन का फॉर्मेशन जो है वो डिस्टार्ट होता है, रुकता है, कम होता है, उन केसेस में इस ड्रग का प्रयोग जो है करके यूरिन के प्रोडक्शन को बढ़ाने का काम करती है, इसीलिए ये एक डाययूरेटिक एजेंट है। ये आ, इसके साथ ही साथ ये क्योंकि यूरिन के प्रोडक्शन को बढ़ा रही है और जो आयंस हैं उनको हमारे शरीर से बाहर निकालने का काम कर रही है, इसीलिए ब्लड प्रेशर को कम करने के काम में आती है और पोटेशियम लॉस को इंक्रीज करने का काम आती है, यानी बॉडी में अगर पोटेशियम बढ़ गया हो तो उसे कम करने के लिए भी इस ड्रग का प्रयोग किया जा सकता है। So it is a diuretic, यानी कि यूरिन के प्रोडक्शन को बढ़ाने वाला एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट, जिस व्यक्ति का टेंशन जो है, ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ा हुआ है उसको कम करने के काम में आ गया, इसीलिए एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट के रूप में इसका प्रयोग करते हैं। और ये आयन ट्रांसपोर्ट इनहिबिटर है, क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया सोडियम और जो पोटैश सॉरी क्लोराइड आयन का जो को ट्रांसपोर्टर होता है उसको इनहिबिशन करके ये अपना एक्शन शो करता है, इसीलिए इसे आयन ट्रांसपोर्ट इनहिबिटर्स के रूप में भी जानते हैं। और इसीलिए ये अपने इस एक्शंस की वजह से ओडिमा, यानी ऐसी कंडीशन जब कंजेस्टिव हार्ट फेल्योर, हेपेटिक या रीनल डिसीज़ यानी कि लीवर या किडनी की डिसीजेस की वजह से अगर शरीर में किसी जगह पर फ्लूइड या वाटर एक्यूमुलेट हो रहा है, इकट्ठा हो रहा है, सूजन हो रही है, तो उसको कम करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इस ड्रग का प्रयोग हम लोग ओडिमा को कम करने के काम में लाते हैं। नेक्स्ट is pharmaceutical formulations. तो जो metolazone होती है वो जनरली टैबलेट्स के रूप में देखने को मिलती है। डिफरेंट फार्माकोपियाज में आपको इसका फॉर्मुलेशन मिल जाएगा, जहाँ पर इसका सिंपल टैबलेट फॉर्म में, ओरल डोसेस फॉर्म में हम इसका प्रयोग करते हैं। ब्रांड नेम्स की बात करें तो काफ़ी सारी ड्रग कंपनियां हैं जो कि इस ड्रग को मार्केट में लेकर के आती हैं, जो कि डिफरेंट नाम से मिलता है हमें, जैसे कि मेटोलास के नाम से, मेटोज, डायूरेम, मेटोरोल, मेटाड्यूरे, लाजोन जेटेनेक्स ETC brand name से ये ड्रग मार्केट में हमें देखने को मिलती है। अगर डोजेस की बात करें तो ओरल डोज जो है इसकी 5 टू 20 mg per day तक हो सकती है पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से। एक दिन में दो टू पॉइंट फाइव एम जी की टैबलेट्स दो बार में भी दी जा सकती है या फिर फाइव एम जी से लेकर के टेन ट्वेंटी एम जी तक और पर डे का ये डोज है, दो बार में, एक बार में, तीन बार में दी जा सकती है एज़ पर डिफरेंट टैबलेट्स जो मार्केट में डोजेस फॉर्म में आती हैं। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जहाँ पे हमने metolazone जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट ड्रग है आपके pharmaceutical chemistry में, उसमें डिप्लोमा इन फार्मेसी सिलेबस के अनुसार जितनी जानकारी आपको देनी चाहिए उतनी देने की कोशिश की है। फिर भी अगर आपके कोई कमेंट्स हैं, कोई आपके क्वेश्चन हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसे हम आंसर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। इसका जो PDF का लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसका PDF download कर सकते हैं। इसके पहले के सभी ड्रग्स का जो वीडियो है वो भी हमने चैनल पर अपलोड कर रखा है, वहाँ से आप और भी ड्रग्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।